हाई दफस्तो वेरे गूड मॉर्निंग तो अल फ्यू कि यह वीडियो जो है बहुत इंपोर्डेंट है जो भी नया कंस्क्रशन कर रहे हैं आसकर उन्हों सो यह वीडियो में आपको यह जान करेंगा कि एक मामुली सा छोटा सा घर यानिकी जस्ट लाइक बिलो एवरेज मान सकते आप या फिर एक रूम बनानी के लिए कितना है गया है ऑगलना चाते हैं या फिर एक रूम और एक फिर ऊइस इस विड्यो में आपको step-by-step पूरा खर्छा बताऊंगा और वीडियो को आप देखिए तो वीडियो देखने के बाद ही आपको भी समस्त में आता है कब-कब कौन सा मटेर लगेगा कब क्या डम करना चाहिए कि एक साथ डम करना सही है या नहीं यह जान करें इस वीडियो में मिलेगा यहां पर विद प्लान के साथ प्राइस डिटेल्स है कितना सिमिट लगा है आप तक वो डिटेल पे आपको मैं बता देता हूँ वाज दिस वीडियो अंटिल एंड दो लाइक, शेर, सब्सक्राइब, सपोर्ट दी चनल टो रीच 10 मिलियन सब्सक्राइबर सोन यूटूब यहां पर जो है दोस्तों यह प्लान है इसका प्लान इस तरह से बनाए गया प्रजेर्ट पोर्शन यह है फ्यूचर प्लानिंग भी रका हुआ है अगर कॉलम का यह लोड बीयरिंग है वीतव बगर कॉलम का है सो यह वीतव गोलम लोड बीयरिंग आइंड इसके अंदर लोहा जरा से भी इस्तमाल नहीं किया गया लोहे का इस्तमाल हुआ ही नहीं इस घर के लिए मतलब लोहा इस्तमाल होता है लिंटल, बीम, स्लाब में तो वो इस्तमाल हुआ है नहीं इस घर के लिए यह फुल विव है घर का सामने कटा लिया गया सामने की तरफ और यह उपर टिन विताउट स्लाब का है सो टिन शिट्स लिया गा है स्लाब रिप्लेस कर गए यह फ्रंट व्यू इस्ट फेसिंग सामने सामने एक विंडो और उसके बाज़े में डोर कोई वेंटिलेटर नहीं है और विंडो की आपोजिट और एक विंडो है ठीक है यह इस्ट फेसिंग का मैं सौथ फेस दिका था आपको यह जो है कॉर्णर व्यू फॉर्टि बाइफिट प्लाट है टोटल आइंड कंस्ट्रक्शन जो है आउटर टोटर ऐसा जो है ना ट्वेंटी वन फीट ऐसा जो है फ्रटिन फीट फीट में कंस्ट्रक्शन लिए इसमें देखिए इधर एक पिलर लिया गया वहां पर पिलर पिलर यह जो है यह जो है आप कट लिया गया सामने की दरफ थोड़ा तो कट रहना वुले के यह जो एक्स्ट्र फातर बज गये थे इसको चुप ऐसे रखा गया आप चाहें तो यूज करें या फिर नहीं ठीक है दुस्तों मैं अभी आपको नौर्ध की तरफ से दिखाऊँगा ऐसा स्चेप लिए आई गे इसके बारे में बताऊंगा मैं ये जो है ना नौर्ध की तरफ से है ओके दुसतों ये नौL की तरफ और यानि कि जमीन से पांच फतर बैटे है ठीक है और उसके बाद ये जो टोटल हाइट टेन फीट टेट सब्सक्राइब इस तरफ है इस तरफ जो है ना दस फोट करीब करीब ठीक है एक फतर जो है कम लिएगा स्लोप की वेज़े से और नेक्स्ट इधर बातरू में उसके लिए वेंटिलेटर और इस सामने के तरफ पांच फिट इसका विट थे टोटल ऐसा जो है पांच फिट आएं ऐसा लंबाई में जो है ना आट फिट और स्टेप्स बागी का कट्टा ये एंटर हो गए घर के अंदर यहां पर पूरा फिल अफ हुआ है ये फिर ये चौकट ओके चौकट के उपर लिंटल वो सब नहीं होता विलके इधर लियेगा अब फत्तर पत्तर लियेगा उसका सपोर्टिंग के लिए और ये जो रूफ है ना दूस्तो जब आप खास कर जहां पर भी लाते हैं आप सो वेल्डर को वेल्डर को जो बुलायने से अच्छा रहेगा बट उसके अलावा दूसरा जो आप्शन रहेगा आप इनको भी ला सकते जैसा यह जो बिटाए गया विताओट स्कुरू बिना स्कुरू मदद के से बिटाएगा और इसमें जो टोटल पाइप इस्तमाल कि एकदम स्टैंडर हाइट लेगा मतलब फ्यूचर में अगर आप इसी को कंटिन्यू करना चाहते तो कंटिन्यू कर सकते हैं ओके कि उस तरह से लिए गए इसका हाइट हो डाइमेंशन्स वीट्थ डैप्थ सब कुछ एकदम स्टैंडर्ड साइज़ यह जो पैप से दोबाई दो का लाना चाहिए उपर का जो लाए गया वह दोबाई एक का है तो दोबाई एक का मतला यह आप लाना है तो सभी पैप्थ जो है ना 20 फिट के पैप्थ रहेगा स्टैंडर्ड साइजस आपको मिलेगा मार्केट में 20 फिट का लेंथ और साइजस जो दोबाई दो लाइएगा खासकर टिन शेट बिटाना है या फिर रूफ जो भी ठीक है दूस्तों और यहां पर जो लाएगा दोबाई एक का आप मतला यह आ से बाइंडिंग वायर से यानि कि जे वायर है उसको इधर कनेक्ट किया है मतलब यह आने से भी कुछ दिक्कत नहीं होना बुलके है हवा आने से ठीक है और बादने वाला सही थोड़ा बहुत कुछ टिपिकल होता है जो इस घर को कंस्रेक्शन करने के लिए 3732 तक लिए गया वर्कर के दवारा ओके दुस्टोंग तो में यहां पर एक सिंगल बात्रूम ये सिंगल बात्रूम yn पर इतर python तो कि लिए गया यह थर स्टूर्ट क्या है अब कंस्रेक्शन करते है न उसी वक्द जो ही इदर शेलों लिए गया किया पर माद मुझे है न जरुत है इसको फट्र को रखना चाहते तो आपकोई दिक्कता यह आपर बहुत सारे दिक्कत होता है यह रखने को आता ही नहीं है आइंड यह पिपेपेजंगे अंदर बिठा के ये किया गया और सिमिंट लगा गया और एक बाहरूम फिक त्री फिट शिक्स इंच बाई शिक्स टू सेवन फिट तक है शिक्स एंड फिट मान लिजेगा काफी कमफ़र्टे पले हैं और हैंड वेंटी लेटर इसके बीच में भी एक बिटाए गया पाइप ताकि बेंड ना हो सके यह था और आवाम नेक्स्ट यह प्लान यह देखेगा यह प्लान यह प्लान इसका फॉर्टी बाई फिफ्टी और रूम जो लिया गया फॉर्टीन बाई ट्वेल और ट्री फिट नाइन इच भाई शिक्स फिट इधर इधर जो ना शेलूस ओपन स्पेस 18 बाई 16 का टू फिट शिक्स इंच आफसेट एरिया दो फिट का इधर आफसेट आइंड फ्यूचर प्लानिंग इस तरह का आप चाहे तो फ्यूचर में इसको कंटिनियूशन कर सकते सेम इसी घर को किचन कम डाइनिंग है अगर इधर ड खर्चा जो हो चुका है 1,244,000 अब तक खर्चा हुआ है यह देखेंगा दोस्तों अब तक जो खर्चा हुआ है 1,23,932 यानि कि एक लाग 24 से एक लाग 25,000 मान लिजेगा बस इतना वर्क हो चुका है अब तक एक लाग 25,000 आइंड यह दो मैं आपको लमसमें बताऊंगा इ 2000 पतर लाए गया है जूआ मैं 네 अगे का लिएज मे लोग से घर के लिए 70 रुपए में एक पतर फिर उसके बाद एटिन यह जो पईप साथ परए गया और उसके बाद एटिन साथ है तो इसका जो खर्चा हुआ है बीस ज़़खेंवा यह लोहbones का लाग गया फिर उसके बा नेक्स्ट एक काला रेत लाएगा है 32 का इसा पूर ये डिटेल है यहां पर एक करके पूरा लिखा हूं लाइम पूर्ड लगा था बुटी फोड़ वाइट सैंड दो टाक्टर रेत लाएगा फिर इस फतर है सिमेंट बैग जो है एप्रोग्जिमेंट 22 से 25 बैग होना कि इसे घर कंस्टक करना है तो आइंड यह जो मिट्टी है ना दो टिपर मिट्टी होना और बैड में एक रोड लिया गया था तो इस तरह का कुछ डिटेल से तो आज की जमाने आप एक रूम के लिए अप्रोग्जिमेंट तीन लाक रूपए खरचा होता है विट पिलर के साथ आप रूम बानते हैं ना 10 12 का हो या फिर 12 भाई 14 फिट का रूम आप कंस्ट्रक्शन करना चाहते है तो एक रूम को विट पिलर के साथ बूले तो तीन लाक रूपए होना और विट फिनिशिंग के साथ अभि जो इसक साधा फर्स तो उसके लिए जो आपको इतना इसका मैं बताओं आपको लगबग दो लाक रुबे खर्चा होता है लोड बियरिंग स्ट्रक्चर आप बनाना चाहते तो एक देड रूम का मान लिजे एक रूम और एक किचन के साथ सिर्फ दो रूम का इतना खर्चा हो जाएगा और विद पिलर के साथ कंस्ट्रक करना चाहते तो एक रूम को तीन लाक मान के आप चलिएगा ठीके दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को यहां पर स्टॉप करूँगा उम्मीदेव एक information जानकर या आपको इस channel से मिला होंगा Thank you so much, keep supporters to reach 10 million subscribers on YouTube and room simple है बट फिर भी जो इसका basement है जादा लिया गया because चाहे हो स्चाप हो, कुट्टे हो, कोई भी हो unwanted जीवी जो घर के अंदर आसानी से ना सके That's it